आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन हमें दिया हुआ है कि 20 आदमी किसी काम को 18 दिनों में कर सकते हैं, वो तीन दिनों तक सात काम करते हैं, फिर पाँच आदमी और आ जाते हैं तो काम और कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन को हम बहुत ही आसानी से तो देखिए हमें यहाँ क्या दिया हुआ है कि 20 आदमी हैं 20 लोग 18 दिनों में किसी काम को कर सकते हैं और यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है कि तीन दिनों तक एक साथ काम करते हैं। तो देखिए ये कार्य और समय पर आधारित क्वेश्चन है, मुझे पता है m गुणे डी बराबर क्या होता है w, यहाँ m क्या है दिनों, लोगों की संख्या, व्यक्तियों की संख्या, d क्या है दिनों की संख्या और w क्या है कार्य है। ठीक है, इस कार्य को ये लोग इतने दिनों पे कर रहे हैं। तो अगर मैं ये कहूँ कि अगर मुझे कुल कार्य लिखना है इसके लिए तो मैं क्या लिखूंगा, बीस गुणे अठारह, ये मेरा कुल कार्य हो गया जो कि हमें करना है। अब किस तरीके से काम हो रहा है उस तरीके से हम लिख देते हैं। देखिए तीन दिनों तक एक साथ काम किया, यानी कि बीस लोगों ने तीन दिनों तक काम किया तो इनके द्वारा किया गया कार्य प्लस अब क्या हुआ, फिर पांच लोग और आ जाते हैं तो काम और कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा, मुझे ये पता करना है तो कितने दिनों में कार्य समाप्त हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से हम इसको निकाल सकते हैं। मैंने माना कि पहले 20 दिन थे, 20 लोग थे, 20 लोग काम कर रहे थे, 5 लोग और आ गए, यानी कि 20 प्लस 5 लोग हो गए कुल। और ये कितने दिनों तक कार्य कर रहे हैं, डी दिन। ठीक है, बचे हुए काम को जितना काम होने के बाद काम बचा उसको बचे हुए काम को डी दिन तक करेंगे, ये 20 प्लस 5 लोग यानी 25 लोग। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, अगर मुझे डी की वैल्यू निकालनी है यहाँ से तो मैं लिख सकता हूँ 20 गुणे पच्चीस, बीस प्लस पाँच यानी 25, और यहाँ से क्या लिख सकता हूँ बीस गुणे अठारह माइनस बीस गुणे तीन, यानी कि इसको मैं लिख लूँ बीस गुणे अठारह माइनस तीन यानी पंद्रह। ठीक है, और पंद्रह दूनी तीस होता है और ये आ जाएगा तीन सौ, यानी कि तो डी बराबर अगर मुझे चाहिए तो तीन सौ बटे पच्चीस कर दूँ। ठीक है, तो देखिए पच्चीस चौको सौ होता है, ठीक है, यानी कि ये आ जाएगा बारह। ठीक, डी बराबर कितना आ गया बारह। तो बचे हुए काम को कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा बचे हुए काम को करने में बारह दिन लगेंगे। इतना काम करने के लिए बारह दिन लग रहे हैं। तो मुझे क्वेश्चन में पूछ क्या रखा है देखिए, तो काम और कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ से हम निकाल चुके हैं कि ये बचा हुआ काम हमारा बारह दिनों में समाप्त हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो गया। तो देखिए इसके लिए मेरा सही उत्तर कौन सा है, option number A. Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर नीट, आईआईटी, जेईई वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।